National Green Tribunal समेथ दूसरे Tribunals में नियुक्त और उनके अधिकारों में बदलाफ के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिकापर कोर्ट ने केंदर सरकार से दो हफ्तों में जवाब मांगा है इस बारे में और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सही होगी सिदात पांडे Tribunals के Chairperson कौन चुनेंगे उनके Members कौन चुनेंगे उनकी तंखा क्या होगी उनको छुटी कब मिलेगी ये सब सवालों का जवाब अब केंदर ही देगी बलकि याचिकरताओं ने केंदर को चुनौती दी है इन सब सवालों को लेके सुप्रीम कोर्ट में क्योंकि एक जून के बाद केंदर ने ये सारे सवालों का जवाब और उनका अधिकार अपने पास कर लिया था फाइनाइन्स बिल के जरिये उन्होंने अपने पास सारी पावर्ज रख ली थी इन सब सवालों के जवाब देने के लिए याचि करताओं का कहना है कि इससे जो इंडिपेंडिंस जो है ट्राइबियूनल की उन पर असर पढ़ेगा खासतर से नैशनल ग्रीन ट्राइबियूनल को लेकि नशनल ग्रीन ट्राइबियूनल ने अक्सर सरकार के कई पॉलिसीज और स्कीम इ 손को चुनौती दी है बलकि इसके पहले जून एक के पहले स्वातियंतर तरह थी एकदम इंडिपेंडन्स थी एंजी टी की टेर पर्सन की नुकती चीफ जस्टिस के नुमती के बाद होती थी उनको आगर निकालना भी है तो चीफ जस्टिस से पूछ के निकाल सकते हैं उनकी तनकाज जो है उनकी जो लीव जो है ये राश्टरपती तैक करते हैं लेकिन एक जून के बाद ये सारा जो मामला जो है केंदर के हाथ में आ गया है इसको चुनौती दी गई है सुप्रीम कोर का पार्ट 14 चैलेंज किया है जिस पार्ट के अधार पर सेंट्रल गॉर्मेंट को ये पावर दी गई थी कि वो ट्राइब्यूनल के मेंबर्स में फेर बदल कर सकें और जुडिशल मेंबर्स की जगा टेकनिकल मेंबर्स भी लाए जा सकते थे तो ओनेबल सुप्रीम कोर्ट ने आज इसमें नोटेस इशू किया है और दो हफ़ते में सेंट्रल सरकार से केंद्रे सरकार से इसका ब्योरा मांगा है